आज के व्लॉग की शुरुआत होती है सूर्य नमस्कार से। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंजना। आज की वीडियो में मैं लेकर आई हूं किचन के कामों को आसान बनाने के लिए कुछ kitchen tips, और इसके साथ साथ आज है संकष्टी चौथ। लगभग हर इंडियन लेडीज़ आज के दिन व्रत रखती होगी। 11 ओ क्लॉक हो चुके हैं और क्लीनिंग का सब काम मेरा कंप्लीट हो चुका है। तो आ गई हूँ मैं किचन में। अब मैं बनाने वाली हूँ सकट चौथ के लिए तिलकुटा। ये मैंने लिए हैं तिल, तो सबसे पहले इन तिल को मैं ड्राई रोस्ट करूँगी। तिल रोस्ट करने के लिए गैस पर मैंने एक पैन रखा है। बिल्कुल लो फ्लेम पर तिल रोस्ट करने हैं। आज के व्रत की पूजा में तिलकुटा ही रखा जाता है, तो आप इसे किस नाम से बोलते हो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, और मुझे ये भी बताना कि किस किस ने आज के दिन व्रत रखा है। पाँच मिनट में ही ये तिल रोस्ट हो जाते हैं। बस हमें इसे कंटिन्यू हिलाते रहना है। जब रोस्ट होने लगेंगे ना तो चट चट की आवाज़ आएगी। जब ये आवाज़ आना बंद हो जाए तो समझो तिल रोस्ट हो जाएंगे। अब इसे ठंडा होने देंगे। जब तक तिल ठंडे होते हैं तो आलू छील लेती हूँ। आलू बॉयल हो चुके हैं, अभी आलू गर्म हैं तो मैं क्या करती हूँ, एक फोर्क लेती हूँ और इस फोर्क में इस प्रकार से आलू को फंसा लेती हूँ। इससे आप देखिए फटाफट से आलू छील पाएंगे। आलू चाहे कितने ही गर्म हो फिर भी हम ईज़िली आलू छील पाएंगे। तो मैं तो इसी प्रकार से आलू छीलती हूँ। ये छोटे-छोटे जो kitchen tips होते हैं ना, हमारे काम को बहुत ज़्यादा आसान बना देते हैं। जब तक मैं आलू छीलूंगी तब तक तिल भी ठंडे हो चुके होंगे। और ये देखिए इस प्रकार से फटाफट से मैं सारे आलू छील लेती हूँ। तो सारे आलू मैंने छील लिए हैं। आलू छीलने के बाद अब मैंने करनी है दाल साफ़। तो दाल साफ़ करने के लिए एक टिप है कि जब भी दाल को साफ़ करें हमेशा वाइट कलर की प्लेट लेकर ही दाल को साफ़ करें। एक्चुअली दाल में जो कंकड़ होते हैं वो दाल जैसे कलर के ही होते हैं। यदि हम वाइट कलर की प्लेट में इसे साफ़ करेंगे ना तो ये हमें क्लीन दिखेंगे, यानी दाल में से कंकड़ चुनना हमारे लिए आसान हो जाएगा। है ना कमाल की टिप्स। और यहाँ पर मैं फटाफट से दाल साफ़ कर लेती हूँ। और तिल भी ठंडे हो चुके हैं। इसे मैंने डाला ग्राइंडर जार में।
तो पहले मैं तिल पीसूँगी, इसके बाद मैं इसमें शक्कर डालकर इसे पीसूँगी। जब भी तिल पीसे तो इस बात का ध्यान रखें कि रुक रुक कर ही तिल को पीसें, क्योंकि जब हम मिक्सर जार चलाते हैं तो गर्माहट बनती है और गर्माहट की वजह से कई बार तिल से ऑयल निकलना शुरू हो जाते हैं, जिससे ये चिपकना शुरू कर देते हैं। तो रुक रुक के पीसेंगे तो तिल ड्राई रहेंगे। और इस प्रकार से मैंने तिल पीस लिए हैं। अब मैं इसमें शक्कर मिक्स करूँगी। तो इसी में मैं शक्कर डालकर फिर से इसे एक बार दोबारा से पीस लूँगी। शक्कर की जगह गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से मैं हमेशा तिल भूनकर ही तिलकुटा बनाती हूँ। इससे तिलकुटा का टेस्ट बहुत ही बढ़िया निकल कर आता है। तो मैंने इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है।
तो फ्रेंड्स, प्रसाद तो मैंने बना लिया है, लेकिन ठंड अभी तक उतनी ही है। एक महीने से भयंकर ठंड पड़ रही है तो है और पूजा इसके बाद होगी पूजा। और अभी फ़िलहाल बाहर का मौसम देखिए।
चारों ओर अभी भी कोहरा है। मुझे लगता है आज भी धूप नहीं निकलने वाली। और आज मैंने वियर की है साड़ी। कमेंट में बताना कि किस किस को साड़ी पहनना पसंद है। और आ गई हूँ मैं फिर से अपनी कर्म भूमि में। फटाफट से मैं अब बचे हुए काम को समेटूंगी और उसके बाद मैं करने वाली हूँ पूजा। इसकी जो वायर है ना, ये मैसी ना लगे तो इसे हमेशा इस प्रकार से घुमा कर लपेटिए और नीचे से निकालते हुए इसी प्लग को ऊपर लेके आए। इससे इसकी वायर हमेशा सिमटी रहेगी और मैसी नहीं दिखेगी। रात के नौ बज चुके हैं और ध्यान से देखिए, कोहरे के बीच में से धुंधले से चंद्रमा ने दर्शन दे दिए हैं। तो मैंने दिया अर्घ और मेरा व्रत पूरा हुआ। तो मिलेंगे इसी के साथ मेरी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Okay friends, bye bye.